नमस्कार, ABP News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अमांद्रा भट्ट। विराट एट 200 वनडे में फिर बनेंगे नंबर वन। जी हां, न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज का पहला मुकाबला आज मुंबई में है। आज के मैच को लेकर क्या जानकारी है उसके लिए चलते हैं सीधा मेरे वरिष्ठ सहयोगी जीएस विवेक के पास। विवेक।
जी हाँ, शुक्रिया अमांत्रा। आपको बता दें ये मैच बेहद खास है, बेहद खास कप्तान विराट कोहली के लिए। हमारे साथ संदीप पाटिल भी हैं। ये खास इसलिए क्योंकि ये विराट कोहली का 200वां वनडे इंटरनेशनल है और आज खास इसलिए भी क्योंकि अगर आज का मैच जीते तो कम से कम आज के लिए टीम इंडिया नंबर वन रहेगी। लेकिन बड़ी खबर आ रही है, सीधा चलते हैं अमांत्रा के पास।
विवेक, बड़ी खबर इस वक्त की है कि भारत ने टॉस जीत लिया है और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है। भारत ने टॉस जीत लिया है। पहला मुकाबला आज न्यूजीलैंड के खिलाफ मुंबई में पहला वनडे खेले जा, खेला जाएगा डेढ़ बजे और विराट कोहली का आज 200वां one day match है। भारत ने पहले बल्लेबाजी का फैसला किया है। भारत ने टॉस जीत लिया है और भारत करने जा रहा है पहले बल्लेबाजी। न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज का आज पहला मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में आधे घंटे बाद मैच शुरू होगा। और बड़ी खबर ये कि भारत ने टॉस जीत लिया है और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है। विराट कोहली का 200वां टेस्ट, बेसब्री से फैंस को इसका इंतजार। भारत ने टॉस जीत लिया है और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है। फिर से चलते हैं जीएस विवेक के पास जो बता रहे हैं इसके मायने। विवेक।
जी हाँ बिल्कुल अमांत्रा, बेहद खास टॉस है ये क्योंकि वानखेड़े स्टेडियम है जहां पर बड़े बड़े स्कोर्स होते हैं, ग्राउंड काफी छोटा रहता है, छक्के चौके खूब लगाए जाते हैं और पिछली बार जब भारत यहां खेला था one day match तो 400 रन भी बने थे। मेरे साथ संदीप पाटिल भी यहां जुड़ चुके हैं। संदीप, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे इस कार्यक्रम में। भारत ने टॉस जीता है, टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है। एक अपने आप में एक अलग फैसला क्योंकि आमतौर पर टीम इंडिया चेस करना पसंद करती है, ऐसा क्यों?
ऐसा क्यों विवेक, ये तो कप्तान विराट कोहली और हमारे टीम के कोच रवि शास्त्री ही आ, बोल सकते हैं। आ, लेकिन आ, मुझे लगता है कि ये जो सिलसिला है श्रृंखला जीतने का और टॉस जीतने का, ये अच्छा है विराट के लिए। और वनडे की जब बात होती है तो टॉस जीतना बहुत ही अहम माना जाता है। और ये जैसे हमने कहा, आपने जैसे पूछा कि भारत ने पहले बल्लेबाजी का निर्णय क्यों लिया, मुझे लगता है कि ये जो प्रयोग के रूप की भाषा हो रही थी, अब हमने पिछले ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो श्रृंखला है उसमें भी देखा कि काफी ऐसे निर्णय कुछ चौंका देने वाले थे। आप अजिंक्य रहाणे को ड्रॉप करने की बात करें या अजिंक्य रहाणे को ओपनिंग खिलाने की बात करें, जो जितने सारे अभी प्रयोग हमने देखे पिछले दो तीन महीनों में, मुझे लगता है कि ये जो आज निर्णय लिया है ये भी प्रयोग का एक रूप मानना चाहिए।
पर संदीप, आज का मैच बेहद खास, क्योंकि एक तरफ तो टीम इंडिया अगर आज जीते तो नंबर वन हो जाएँगे, लेकिन उससे भी बेहद खास इसलिए क्योंकि आज विराट कोहली अपना 200वां one day match खेलेंगे। संदीप, मेरा सीधा सीधा सवाल यह है कि बहुत लोगों का यह मानना है कि विराट बहुत आगे जाएँगे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में, सचिन से भी काफी आगे जाएँगे, लेकिन 200वें मैच के अंदर अंदर जितना कुछ मुकाम विराट ने हासिल किया है वो अपने आप में काबिले तारीफ है, और आप कितना आगे विराट को जाते हुए देख पा रहे हैं?
जी विवेक, सही कहा, बधाई देना चाहूँगा मैं विराट को। जिस तरह का फॉर्म, जिस तरह का प्रदर्शन उनका रहा है शुरुआत से लेके पिछले श्रृंखला तक, जो बल्लेबाजी उन्होंने दिखाई है, कप्तानी संभालते हुए जो बल्लेबाजी उन्होंने की है, जो निर्णय उन्होंने लिए हैं, तारीफ काबिल है। और मैं ये भी कहना चाहूँगा कि कितना आगे जाएगा ये तो समय ही बताएगा, क्योंकि हमने देखा है कि क्रिकेट ऐसा खेल है, कोई भी स्पोर्ट्स की जब बात होती है तो उसके साथ इंजरी जुड़ जाती है और इसीलिए बहुत हमें ये सतर्क रहना होगा, हमें नहीं विराट कोहली को, कि वो खुद को किस तरह से हैंडल करते हैं, संभालते हैं, संवारते हैं और किस तरह का फिटनेस वो रखते हैं।
जी हाँ, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है विराट कोहली, बेहद खास मैच। आपको बता दें, बड़ी खबर यह है कि खुद कप्तान विराट कोहली ने माना कि ये मुंबई का वानखेड़े पिच बल्लेबाजी के लिए बहुत अच्छा होगा और इसी वजह से यहां पर कप्तान विराट कोहली ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। लेकिन एक और अहम खबर यहां पर यह कि दिनेश कार्तिक को प्लेइंग 11 में जगह मिल चुकी है। जी हां, नंबर चार पर कौन खेलेगा इस पर बार-बार सवाल उठाया जा रहा है। पहले लगा कि केएल राहुल खेलेंगे, वो फ्लॉप हुए, उसके बाद मनीष पांडे, वो भी फ्लॉप हुए, और आज मनीष पांडे की जगह पे दिनेश कार्तिक को टीम में जगह मिली है। तो प्लेइंग 11 में दिनेश कार्तिक की वापसी हुई है। दिनेश कार्तिक जिन्होंने चैंपियंस ट्रॉफी के स्क्वाड में भी थे, दिनेश कार्तिक। संदीप पाटिल यहां मेरे साथ हैं। संदीप, बार बार आप तो चयन करता रह चुके हैं इस इंडियन टीम के, और सबसे बड़ी बात यहां पर यही है कि 2019 विश्व कप की तैयारी के लिहाज से अगर हम देखें तो सबसे बड़ा सवाल वो यही था कि नंबर चार पर कौन खेलेगा। राहुल, केएल राहुल फ्लॉप हो गए, अजिंक्य रहाणे को ये मिडिल ऑर्डर नहीं मानते हैं, मनीष पांडे भी फ्लॉप, और अब दिनेश कार्तिक प्लेइंग 11 में।
जी विवेक, देखिए, आप और मेरे बीच में बहस करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप और मैं जो सोचते हैं या, या जो बाकी के लोग सोचते हैं उससे ज़्यादा अहमियत दी जाती है कि कप्तान और कोच क्या सोचते हैं। जैसे विराट कोहली ने काफ़ी स्पष्ट किया है कि अजिंक्य रहाणे अगर खेलेंगे तो एक ओपनर बतौर ही खेलेंगे, इसलिए ये जो प्रयोग आज नया किया जा रहा है दिनेश कार्तिक के साथ, मुझे लगता है कि अच्छी बात है दिनेश के लिए, क्योंकि ये ज़बरदस्त बल्लेबाजी के है। मैं बहुत फ़ैन रह चुका हूँ दिनेश कार्तिक का। फिर भी वो पिछले तीन चार साल में अच्छा प्रदर्शन नहीं दिखा रहे थे, लेकिन केएल राहुल और मनीष पांडे फेल होने के बाद ये जो तीसरा पर्याय भारतीय टीम के सामने, विराट कोहली के सामने, रवि शास्त्री के सामने जो निकल कर आया है, देखना होगा कि किस तरह से ये प्रदर्शन दिखाते हैं।
लेकिन संदीप, मैं आपको यहां रोकना चाहूंगा कि क्या ये सही नहीं होना चाहिए था कि पहले मनीष पांडे को पूरा मौका दे देते कि क्या वो नंबर चार पर खेल सकते हैं या नहीं?
और
अगर नहीं खेल सकते तो शायद स्क्वाड से भी बाहर निकाल देते और फिर मौका देते दिनेश कार्तिक का। अब पांडे भी पीछे स्टैंड बाय बने हुए हैं और अब मौका मिल चुका है दिनेश कार्तिक को नंबर चार पर।
जी विवेक, मैं इसी बात पे बोलना चाह रहा था जो आपने मुझे रुकाया। मुझे लगता है कि पिछले श्रृंखला में जैसे हमने देखा कि अजिंक्य रहाणे को अच्छा मौका मिला, उन्होंने अच्छा प्रदर्शन भी किया। उसके बदले अगर हम केएल राहुल की बात करें तो दो मैच फेल होने के बाद उनको बिठाया गया। मनीष पांडे भी एक इनिंग अच्छा खेलते, एक खराब तरह से आउट होते, फिर अच्छा खेलते। बहुत ज़रूरी होता है हर बल्लेबाज के लिए, हर खिलाड़ी के लिए कि अपना रोल क्या है, अपना नंबर क्या है, ये जानना। जब वो जानता है कि मेरा ये रोल है, ये मेरा नंबर है, उसके ऊपर फिर मुझे लगता है कि उसका प्रदर्शन भी उसी तरह का से अच्छा हो रहा है।
जी
तो मैं ये चाहता हूं कि अभी ये जो प्रयोग दिनेश कार्तिक के साथ किया जा रहा है, शायद ये पूरा अगर ये सीरीज में उनको नंबर चार पे खिलाए तो भी फिर पता चलेगा कि क्या वो सही बल्लेबाज है नंबर चार के लिए।
जी हाँ, एक और प्रयोग, एक और प्रयोग यहां टीम इंडिया की तरफ से नंबर चार पर अब दिनेश कार्तिक है। बड़ी खबर यह है कि भारत ने पहले मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ वानखेड़े स्टेडियम में टॉस जीत लिया है। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला, दिनेश कार्तिक को प्लेइंग इलेवन में जगह।
मनीष पांडे की जगह दिनेश कार्तिक को टीम में शामिल किया गया है और साथ ही साथ विराट का आज 200वां वनडे टेस्ट है। ये बड़ी खबर इस वक्त की, भारत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया है। इस वक्त हमारे खास मेहमान संदीप पाटिल लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। संदीप, मेरा सवाल आपसे यह है कि कितना टारगेट भारत को रखना चाहिए, क्या स्कोर बनाना चाहिए, आइडियल स्कोर आपके हिसाब से?
पहले जैसे विवेक ने कहा और हमें सभी पता है कि पिछले मैच में जब पिछले पिछला मैच यहाँ हुआ था दो साल पहले, तब 400 बनाए थे साउथ अफ्रीका ने। और ये खासियत है वानखेड़े के इस मैदान की, इस पिच की, कि काफ़ी बड़े स्कोर यहाँ बनाए जाते हैं। लेकिन इतिहास में जो हुआ है ये दोबारा करने के लिए फिर से नई कोशिश करनी होगी। मुझे लगता है कि आज के तारीख में ये जो मॉडर्न डे क्रिकेट है, इसमें 280, 275, 280 का जो एक टारगेट माना जाता है वो स्टैंडर्ड माना जाता है और उसके आगे जितने सारे रन बनते हैं वो बोनस के रूप में देखे जाते हैं। तो मैं यही कहूंगा कि अगर 50 ओवर की अच्छी बल्लेबाजी, अच्छी बल्लेबाजी का मतलब नहीं सिर्फ 50 ओवर की बल्लेबाजी करना, लेकिन साझेदारियां बहुत जरूरी है और पैर जमाने होंगे सारे बल्लेबाजों को, और 50 ओवर खेलने के बाद देखा जाएगा कि क्या वो टारगेट ये हासिल करते हैं।
जी बिल्कुल, तो मैच पर रहेगी हमारी नजर। संदीप पाटिल, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। भारत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया है। दोपहर डेढ़ बजे से वानखेड़े स्टेडियम में मुकाबला शुरू होने जा रहा है।
ये है ABP News आपको रखे आगे।